कि मुश्कार दोस्तों स्वागत है आपका लेमनी जी में दोस्तों बहुत की का आज का हमारा भाग जो है ग्यारवा है पिछले बाग में हमने जो रश्ट तरह हुआ और उससे सम्वन्दि जितने भी टॉपिक्स हैं उनको क्लियर किया था आज हम इस्टार्ट करेंगे उस्मा को उस्मा जो की बहुत ही महतुपूर्ण चैप्टर है और बहुत ही दिस्तरत है तो इस वज़े से इसके सारे इंप्टन चैप्टर को पार्ट वाइस डिवाइड करके पढ़ेंगे तो आज उस्मा का जिवह प्रथमबा आ गए ताग शुरू करते हैं उस्मा को और बात कर है कि उस्मा में परिकार की उर्जा होता है जो की चार में बदली जा सकती है तो उस्मा क्या है एक प्राकार की उज़या का इक स्वरूप है और गारे में पिछ्ले वी जिवे गिग्स की चांपी बचे। करता है किस परकार कि महाँ जिए कोई भी चीज हम छूते हैं तो अम थंडी लगती है गर्म लगती है बहुत ज़्यादा करम लगती हैं तो यह जिजिए जो वह यॉस्मा है वह एक उर्जा है अब इसे सवाल किस परकार से बनते हैं और क्या कि एक्जामस में पूछा जाता है उस पे फोकस करते हैं तो सबसे पहले पूछा जाता है कैलोरी क्या है कैलोरी क्या है ब्रिटेस थर्मल यूनिट क्या है या अंतराश्ट्री कैलोरी क्या होता है और इसके बाद केलोरी को किस में वेक्त करेंगे मतलब किस प्रकार समझेंगे तो एक ग्राम जल के ताब को एक डिग्री सेंटीग्रेट बढ़ाने के लिए जितने उस्मा के आवश्यक्ता होती है वह एंपो कैलोरी कहलाती है क्या हो गया एक ग्राम जल का ताब एक डिग्री सेंटीग्रेट बढ़ाने के लिए आवश्यक्त उस्मा यहोगी कैलोरी अब इसी में जब हम एक ग्राम जल की बात करते हैं अगर हम जल को एक किलो कर लेते हैं तो एक किलो ग्राम जल के ताप को एक डिगरी सेंटिग्रेड बाहने के लिए जो उस्मा किया रशकता होगी वह हमारे किलो कैलोरी कहलाएगी ठीक है अब बात करते हैं दूसरी जो अंतर राष्ट्री कैलोरी अंतर राष्ट्री कैलोरी यह क्या होता है यहां पर रेंज स्पेसिटिक नहीं है जब हम कैलोरी की बात करेंगे तो मैं कुछ विसेश रेंज की बात नहीं की गई है किसी भी situation में लिजाएगर हमारा जल दो डिगरी स सेंटीग्रेट पर है अब इसको मैं तीन दिगरी सेंटीग्रेट करना है एक डिगरी सेंटीग्रेट पर आना है तो यहां पर जो अवस्चा कुछ मांओगी वए से 15-15 दिग्री सेंटिग्रेट तक बढ़ाने के लिए चो आवश्यक उस्मा है वह क्या कहलाएगी अंतराश्ती कैलोडी नेक्स्ट बात करते हैं चौथी ब्रिटेश थर्मल यूनिट की तो क्या होता है इस पे जो हम रेंज चेंज करेंगे कि एक पॉंड एक पॉंड जल का ताप एक डिग्री फॉरेन हाइट बढ़ाने के लिए और अश्यक उस्मा की मात्रा क्या कहलाती है एक ब्रिटेश थर्मल यूनिट कैलोरी एक कैलोरी कितना होता है 4.18 जूल ठीक है 4.18 जूल के बराबर होता है यह मान कहीं बार पूछा जाता है और एक किलो कैलोरी क्या हो जाएगा वन किलो कैलोरी तो 4.18 इंट्ट्ट्ट्ट्ट्टी पावर 3 जूल ठीक है यह रेंज कुछ जाती है अब बात करने ताप मापन की जैसे यहां बात आ रहे थी 4 एक जिए डिगी की पきा उस प्र operators को जाता है सबसे सराल तरीके से माज समझेंगे तो जो टाप माम्ध के पैमान वो कौझब हम से हैं आ तो सबसे पहले हम बात करेंगे नमबर वान डिगरी सेंटीग्रेट ठीक है नमबर दो डिगरी फॉरेनाइट नमबर तीन जो हमारा वो रियूमर और नमबर चार जो है वो क्या है कैल्विन ठीक है ये जो रेंज है ये जो तापापन के पैमाने जितने भी पैमाने हैं जैसे कि अपने आविस्कार को के नाम पर है जिन्हों ने इसका अविस्कार किया जैसे केल्विन ने केल्विन का आविस्कार किया केल्विन पैमाने का तो उनी के नाम पर रखा गया अब इन में खास क्या आए वो देखेंगे तो कैल्विन पॉर ऑने में चिरो से लेकर के विबाद थी है थीक यह तो इसका जो हिमांक बिंदू है जो इपोर्टन पुछछा जाता है हिमांक बिंदू और भाव बिंदू दो चीजे हर पायमाने की मैटोकोड है वो आप इसका हिमांग बिंदु है और 100 डिग्री सेंटीग्रेट इसका भाब बिंदु है जल के लिए आपर आम बात करेंगे अर्चीज की तो कुल यहाँ पर जो खांचे हैं जो खाने हैं जो ग्रेजुएशन है वो हंडर होती है मतलब एक ग्रेजुएशन की वेल्यू टेग्री सें होता है कुल 180 इसमें ग्रेजुएशन होती है और एक ग्रेजुएशन की वेल्यू एक डिग्री फॉरेनाइट होती है ऐसे अगर हम बात करेंगे ग्रेजुएशन की तो कुल 180 नंबर्स में होगी और एक ग्रेजुएशन की वेल्यू एक डिग्री फॉरेनाइट होगी ठीक ह यह ओगल फारेनाइट की बाद, अब बात करते है, रिमर परमाने की, तो इसमें 0 से लेकर 80 तक की ग्रेजवेशन होती है, और एक ग्रेजवेशन की वैल्यू कितनी होती है, एक रिमर, ठीक है, अब बात करते है केल्विन की, तो इसका जो, इसमें जिकिए इमांग बिंदू क कितना है, 80, इसमें बाद बिंदू कितना है, फार नाइट में 210, कुल कितनी होती है, 180, यह चीजे, यह डेटा है, इंपॉर्टेंट एक जाम्स के लिए, ठीक है, अब बात करते है केल्विन की, इसका जो, हमांग बिंदू होता है, 273 डिग्री होता है, और जो भाद बिंद इसमें केल्विन में भी होती है, अब बात करते हैं कि किस प्रकार से संबंध रखते हैं एक दूसरे से प्रमाने, तो उनमें से कैसे सवाल कनवाइट करते हैं, कई बार कि एक्जाम्स में क्या होता है, कि कोई भी टंपरेचर आपको फॉर्ण हैट में देगा, उसको केल्व ठीक है, is equal to f minus 32, upon 180, is equal to r upon 80, और is equal to k minus 273 upon 100, ठीक है, यह जो फार्मूला है देखिए, यह फार्मूला आप यहाँ रखेंगे तो कोई भी कनवर्जन है आप बहुत ही आसानी से कर लेंगे ठीक है नीचे टोटल डिवेशन का नंबर है और जीरो से कौन कितना अधिक है उसको वहाँ से गटा अधिक है उसको वहाँ से गटा अधिक है तो सिंपली माली यह अधिक है अभी माली जे कोई भी एक ग्जामपल देखेंगे छोटा साथ माली जे की इसकी बात करते हैं के वर डिग्री सेंटीग्रेट और फारेनाइट में चेंज करना है तो कोई एक वैल्यू ले दिजिए अगर माली जे की 27 या 40 20 को ले रेते हैं 20 दिग्री सेंटीग्र जाएगा तो 180 यह जाएगा पान 5 जाएगा स्कुल्ट यह माइनस 32 जाएगा तो पान 53 पंद्रह पान 36 और 36 में 32 जोड़ देंगे तो 8 68 कितना हो जाएगा फॉनाइट में 68 ठीक है यह जो है इस प्रकार से किसी भी चीज़ का अगर कनवर्जन होगा तो हम आसानी से निकाल कुछ आप लोगों के लिए अगर बात करते हैं तो इंपोर्टेंट जो है जो इगा आप से पूछे जा सकते हैं वह है मालीजे कोई भी फॉर्ण राइट में वैल्यू है 45 45 है इसको आपको सिंटिग्रे रूमर और तेल दें तीनों में ही चेंज करके कमेंड बाक्स में बत है उनकी इस वीडियो में आपको कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन है तो आपको में कमेंट करके पूछेंगे जिससे आपको पूर्ण रूर से सलुशन में सकें थैंक्स वाचिंग थैंक्यू